गल् capacity दो स्वागत है आपका अपना चैनल पाइब बिनो तार वेधा में दोस्टो भी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब निक velvet यह डियो बैल अगर आएकन और जुरूर दोएँ चैनल को सब्सक्राइब करने से हो बी मैं लेटेस्ट वीडियो अप्लोड करूँआ हैथ रिलेटेड आप उन सभी वीडियोज को असानी से देख पाओगे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है तो यह सब्सक्राइब का लाल बटन है आप इसे जरूर दबाएं दोस्ता आज मैं आपको बताने जरूर एक ऐसे नुष्के के बारे में जिसके करने से जिनका चैरा दूप के कारण दोल्विट्ट के कारण पॉल्यूशन के कारण आपका चैरा बिल्कुल कॉला पड़ चुका है या पिंपल दाग दब्वे फोड़े फूंसी एकनी या जो पोर्स है चैरी के अंदर छोट करता है और इसके साथ शाथ इस नुष्के के करने से आपका चैरा स्मूथ है और सायनी हम यह च Sea को बनाने के लिए पूस से पहले चाहिए एक कंच की को तोरी दूसरा एक चमच बेकिंग सोडा तीसर आप को चाईए एक चमच गोले का तेल आप जाई कर इस पेश्ट को अच्छे से मिलाएं इस पेश्ट को तब तक अच्छे से मिलाना है जब तक ये गाड़ा पेश्ट त्यार न हो जाए जैसे मलाई होती है उसी तरीके से ये पेश्ट बिल्कुल त्यार हो जाएगा जब ये पेश्ट बिल्कुल अच्छे तरीके से त्यार हो मसाज 5-10 विनिट करनी है और 10 विनिट के बाद हलके गुनगुने पाने से आप अपने चाहरे को अच्छे से क्लीन कर लें बस इतने मातर करने से आपका चाहरा क्लीन एंड क्लीर हो जाएगा बेकिंग सोड़े के अंदर विटामिन से ही है जो आपकी स्किन को वैटनिंग बनाता है आपकी स्किन को क्लीन करता है आपकी बढ़ती उमर को कम करने में मदद करता है बेकिंग सोड़ा और जो गोले का तेल है गोले का तेल आपकी स्किन को स्मूथ हैं साइनी मनाने मदद करता है और आपकी स्किन को मोसराइज करता और क्योर भी करता है गोल लेगाते आप इस पेस्ट को अपयोग हफते में दो बार करें बस इतने मातर करने से आपके चैरे की जितनी भी प्रोलम है वो ठीक हो जाएंगी और इस नुश्के के इस्तेमाल से आपका चैरा बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर हो जाएगा और आपके चैरे को वाइटनिंग बनाने में ग्लोइंग बनाने में पिंपल दाग दब्बे फोडे फूंसी एकनी या बढ़ती उमर की भी समस्या है उसे भी क्योर करने में ठीक करने में मज़द करता है यह नुश्का आप इस नुश्के का इस्तिमाल करें हमेशा खुस रहें और हमे हुआ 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 है